गर्व है गुद्रात का आदमी पीए में लेकिन शर्म इस बात की आती है कि गुद्रात का आदमी होके भी इतना बड़ा जूट बोल रहा है ये देश हमरा गांधीजी का देश है सरदार वल्लब भाई पक्षा देश है और उसमें से ऐसा एक आदमी जो पीएम बन के बैठा जो जुमले दे रहा है एक आम आदमी की जरूरत है वो है रोटी कपड़ा मकान उसके पास उसको चाहिए रोजगार आज सरकार एमप्लॉइमेंट पर बात नहीं करती बेरोजगारी बढ़ रही है उस पर बात नहीं करती हमने उनको काम की बात के लिए सरकार बनाई थी ले करेंगे महंगाई कम करने वाले हैं सब गरीबों के मारने वाले महंगाई कम करने वाले नहीं है अब तो जानती हो कि मैला सुरक्षा है गुजरत के अंदर मैला सुरक्षा नहीं है मैला को लड़कियों को बाहर हम निकाल तो हमको सोचने परता है कि हमारी जावान लड़की क किस तरह बार निकाल कुजरात मोडल नहीं है हम बहुत परेशाने मोती जी से चाई बेचने वाला कोई नहीं है अगर चाई बेचने वाला होता ना तो दस्दा सूट नहीं बदलते हूं कि आर्दिक पटेल जी के उपर देश ध्रोका केस था फिट केस था हमको पता है उनको इलेक्शन लडने की आजादी मिलती है और राउल गांदी जी जो है डिस्क्वालिफाई हो जाते हैं डेफरमेशन में तो हमें दूख होता है कि ये गलत हो रहा है एक डेफरमेशन के केस में कोई डिस्क्वालिफाई हो जाए और देश ध्रोक के केस में इलेक्शन लडने की आजादी मिल जाए तो क्या कहोगे अश्रुब मेंट है खेड़ुत को जो लोन मिलना चाहती है वो लोन नहीं मिलती है 15 लाग का बोला था मोदी जी ने वो नहीं आये है ठीक है शिरिफ पब्लिक को आश्वासन देते हैं और पब्लिक का खाली सोशन करते हैं क्राइम रेट की बात करें तो यहां पे गुजरात में कस्टोडियल डेथ है और महिलाओं के साथ जो भी हो रहा है ठीक है वो तो हर देश में हर जगाई महिलाओं के साथ जो भी क्राइम हो रहा है वो बहुत जादा हो रहा है इसका रेट कम हो सके महिलाओं को इंसाफ मिल सके इस तरह की कोई अच्छी policies आए उसका implementation ठीको और युवाओं को अच्छे से रोजगार मिले ठीके आपको पता ये government sector में बहुत जादा पदों पे भरती है पर सरकार कुछ भरती ला नहीं रही है और बार पर paper फूट रहे तो युवाओं लोग भी परिशान हो जा रहे तो हमा system अच्छा होगा लोग को असानी से न्याय मिलेगा ताना शाही नहीं चलेगी लेकिन ताना शाही चल रही है ताना शाही डिक्टेट डिक्टेटर्शिप इस लाइक वाइडली स्प्रेड बिलकुल याने कहीं भी किसी का कोई याने सुनी नहीं रहा है you can say that हम खुद वकील होके हम हमारी कोर्ट बिलिंग के लिए इतना परेशान है तो आम जंदा का तो कहना ही क्या है कोई सुन्वाई नहीं हो रहे हैं मोदी जी तो मैं ऐसा बोलूंगी कि कुछ खास नहीं है क्योंकि हमको जो फैसिलीटी और जो चाहिए वो सब हमको नहीं मिल रहा है लेकिन कितने तो तुम देखो तो खेड़ूत भी आत्माहतिया करने पर उतार चौदा में वादे किये थे बहुत हुआ मैला हो प्यात्याचार अपकी बार मोदी सरकार आप सुरचित होंगी मुझे उम्मीद है कोई दिक्कत नहीं हमको ऐसा लगता नहीं है क्योंकि जो जो वादे किये थे वह अभी तक कोई कंप्लीट हुए नहीं है कोई देखने भी मिल ला है कि बहुत सारी महिला इंफेक्ट वकी लोगों को देखो और बहुत ज्यादा देखो अभी उनकी भारा जोड़ो यातरा के इसाफ से में देख यह भी देख रही हूं कि राहुल गांदी इस ब सब चीजों के भाव बढ़ गए हैं पेट्रोल का रेट ज्यादा है जमीन महंगी मिल रही है हर चीज की महंगाई है और गरीब आदमी तो जी नहीं सकता है इनके राजम अरे दीकत क्या है आप लोगों को नहीं दिखता है कि इतना दीकत है सारा पब्लिक परेसान हो गया सा है दीकत नहीं जोले तो महंगाई कम कर देंगे करदी च्या मेहंगाई कम करने वाले हैं महान तो हम को सोचने पड़ता है सबसे बेटर कॉंग्रेश की सरकार थी आज साथ साल कॉंग्रेश ने राच किया कोई परेशा नहीं थी लेकिन दस साल में विजेपी की सरकार बनी है हम लोग बहुत दुखी और बहुत परेशा है दस साल में डंका बजगया बहुत विकास हो है और गुजरात किस परस्तिती पर चल रहा है अप तो गुजरात से भी निकाल देगे और दिली से भी मोती जी को निकालना चाहते है हम रावल जी को लाना चाहते है गुजरात से भी निकालेंगे दिली से भी निकालेंगे और गुजरात से भी निकालेंगे मोती जी को और रावल जी को लख सब mahu मेला युहा सब एक होकर हम गुजराच से भी और दिल्ले से भी पहले दाल सस्ति कर देंगे तेल सस्ता हो जाएगा किजन का समान सब्सक्राइब सब महगा है सब महेंगा है सब कि हूए नहीं है तनाचाई पीछले चुनाव में आनके शाहयह हुआ बाइन लेकिन यहां कमाना पड़ता है राम से घर नहीं चलता है कमाने तो जाना ही पड़े परें सब महञगी हो गई है अगर चाई बेचने वाला होता न तो दस्दा सूट नहीं कर दिया है एक परिवार में पेट नहीं बरता है दो कि पांच किलो आटा परिवार में फिर वह भूका रहेगा फिर करजा कारने जाएगा भाईया पांच रूपया दे दे तो मेरा बाल बच्चे हम लोग पेट भर के असी को मिलता है उसी को मिलता है बाकी पबलिक गरिपता भूका रासन एक मिट रासन ऐसा है कि वह जनवर भी ने खा सकेगे जो गा हूँ तो प्रतेक्ष तोर पे कल के कल मेरे हिलाब या तो कुछ इंक्वारी बैठ जाएगी या तो कोई केस दाखिल हो जाएगा या तो यह भी अगर मुझे आतंगवादी घोशित कर जाए इसमें भी बड़ी बात नहीं है कि मेरे आईसाइस है या पाकिस्तान के साथ कोई भी जी जाने उन्हका उनका मोडल वही जाने अब हम क्या बताये वासी है ना गुज्ञात कैं नहीं है है दूर। प्रधान मंत्री की जाबदारी होती है वो पूरे देश के प्रती होती है वो किसी एक राज्य का प्रधान मंत्री नहीं है वो पूरे देश का प्रधान मंत्री है तो उसको पूरे देश को साथ लेके चलना होगा अभी जो राजनीती चलती है वो कभी धर्मे के नाम पे कभी दूसरे मुद्दों पे कभी ये विकास मोडल एक आम आदमी की ज़रुरत है वो है रोटी कपड़ा मकान उसके पास उसको चाहिए रोजगार इस चीज को हासिल करने का रोजगार चीए आज सरकार काम की बात होती है हमने उनको काम की बात के लिए सरकार बनाई थी लेकिन वह मन की बात करते हैं आज तक एक भी open press conference नहीं किया मोधी जी ने बुलते हैं कि पिछली जो government तो उमारे प्रधान मंत्री थे वो मौन रहते थे उनको कुछ बूले लेकिन हर बार press conference किया करते थे यह सरकार कि ऐसी क्या मजबूरी को open press conference नहीं करते अब तो भी डरते नहीं तो करते क्यों नहीं जुरूर बदल गया अब अगर कोई बाहर से आता है ना तो जुग्डी जोपड़ियों पर दिवाल चड़ाई जाती है अपने देश के विकास को छुपाया जाता है इतना तो देश बदला है मैं भी मानता हूं यह मोधी है तो मुमकिन है को करें सत्र साल में कोई कुछ नहीं करपाया 10 साल में मैंने कि 60 साल में जुपड़ी बनी तो दस साल में यह जो सरकार रही और किसका साथ विकास किसका हुआ आप q mission आपी सुप्रीम लोगों का रासन दे रहें पाश लोग ये परिष्टिती देश की पाश किलो लोग असी का पाश किलो रासन पर असी करणों लोग जिंदा हैं यह हमारा प्रधान मंद्री एक्सप्ट कर रहा है हमारा विकास फरक हुआ 2014 के बाद राजनीती में फरक हुआ है कि 2014 के पहले हम जीस चीज़ में सरम महसूस होती थी कि 2014 के बाद उस चीज़ में हमन मसूस हो रहा है यह डंका बज़ रहा है अब किसा साल में कुछ नहीं हुआ हमारा आपका जनम भी साथ 2014 के बाद ही हुआ हम तो ऐसा मनत है हमारा सत्ता साल में जो हुआ आडानी म्हानी को बेट दिया एरपूर्ट में और एल्मएटी संब दिया जो सस्ता था हुए का दिया जो गरीब लोगों को प्रफिट होना चाहिए ता अब आने आंपारी ने किया है यह तो गुल्मेंट खुद बोरी है कि मेने विकास कि आपन जं जबाब देना एक कांग्रेसी कार्टाओं का दम है हम कह सकते हैं को नहीं कह सकते हैं को शम्चागरी वाली पाटी नहीं है हो एक यहां का है यहां का और जो अर्थ विवस्ता बनी हुए ना प्यारियों और उद्योगपतियों की वज़ा से बनी हुई है पूरा सिस्टम इतना करप्ट हो चुका है ना कि आपको मुंसिबल कॉर्परेशन से एक सर्टीफिकेट लेना होना तो भी आपको दस दस हजार की रिस्वत देनी पड़ती है आप अगर यहां पर पुलिस्टेश सही बात है परिवर्तन चाहिए और इस देश को राहूल जी जैसा नेता चाहिए और राहूल जी हम प्रधान मंतरी के रुप में देखना चाहते नियाय का हक मिलने तक